नमस्कार सूप्रभात आयनेशनीज में आपसे विदर्शकों का स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अपूर्वा सिंग वक्तों चला है सुभल सवेरेका विलेटिन की शुरुवात करते हैं मध्यप्रदेश की खबरों के साथ केंजीक्रश्य मंतरे शिवराజ सिंग शोहान ने बूधनी विधान सभा सीट से इस्तीफा दे दिया है वीडिङो जारी कर शिवरास सिंग ने कहा कि मैं बहुत भावुख हूँ मैंने मध्यप्रदेश विधान सभा की सदस्यतर शित्याग पत्र दिया है मैं बूधनी से जन्ता ने मुझे एक लाग छार्जिस हजार वोटों से जिताया है। कि मैं बहुत भाबुक हूँ। मैंने मद्ध बुर्देश विधानसवा की सतस्यता से त्याक पत्र दिया है। मैं बुधनी से विधायक था। और बुधनी विधानसवा छेत की जन्ता, मेरे रॉम रॉम में रमती है, मेरी हर सांस में बसती है। मैंने बुधनी से ही अपने सार्व जन्ते गीवन का प्रार्म भुकिया था। बच्पन से ही आंदोलन और फिर जन्ता का प्यार लगातार मिलता चला गया। इसी बुधनी विधानसवा छेतर से मैं छे बार विधायक रहा। सांसत के चुनाओं में भी छे बार इस जन्ता ने भारी बहुमत से मुझे जिताया। पिछला विधानसभा का चुनाओं मैं रिकार्ड एक लाग पांच हजार वोटों से जीता था। और अभी लोकसभा में इसी जन्ता ने मुझे एक लाग शालीस हजार वोटों से चिताया। और इस जन्ता ने भी मुझे भरपूर प्यार दिया है। आसिरवाद दिया है। जन्ता के इस प्यार पर मेरा पूरा जीवन नियुछावर है। और अपनी संपूर्ण चंता के साथ मैं जन्ता की सेवा में लगा रहूंगा। अपने प्राणों से प्ये जन्ता को बारम बार प्रणाम। इधर के इधर किशी मंतरी शिवराज संग चहान सोमवार को सलकन पूर मस्तित मा बिजासन देवी मंदिर पहुंचे। उन्होंने यहाँ विशेश पूजा अर्चना की कुल्देवी मा बिजासन देवी के दर्शन कर आशिरवाद लिया। इससे पहले भाश्पा कारेकरताव द्वारा हेलिपेड और मंदिर गेच पर उनका भाव्वे स्वागत किया। शिवराज सिंग ने गर्भग्री में बैच कर विदिविधान से पूजा अर्चना की मा बिजासन की आर्थी के बाद परिक्रमा भी की। उनके साथ उनकी धर्मपत्नी साधना सिंग, पुत्रकार्ती के, कुणाल और राजस्वमंत्री करन सिंग बर्मा मौजूब रहे। मीडिया से चर्चा में उन्होंने कहा कि मा से प्रदेश और देश की सम्रिध्धी और कल्यान की काम ना की है। पधानमंती नरेंदर मोदी जी के नेतिर्त में देश विक्सित रास्ट बन रहा है। आनमाले समय में हम देश की तीसरी अर्थ विवस्ता अवश्य बनेंगे। मत्यजी के नियत्रत्म में विक्सित भारत का जिर्मान हो और विक्सित भारत में किर्सी का अपना विशेश इस्थान है किर्सी भारती अर्फगवस्था की रीड़ है और उसकी आत्मा है किसान किसान अन्यदाता है अन्यदाता की बहतर सेवा कर सके क्योंकि उनकी सेवा देश की सेवा भी है और भगवान की पूजा भी है खबरों में आगे बढ़ते वे चलिए बात करते हैं मध्यप्रदेश के भाजपा अध्यक्षिक वीडी शर्मा की जिनका कारेकाल अब बढ़ेगा इधर मंडला से भाजपा सांसत फगन सिंग कुलसते का एक बयान सोचल मीडिया पर जम कर वाइरल हो रहा था जिसमें वो कहते नजर आ रहे थे कि मैं तीन बार राजमंत्री रहा हूँ चौती बार राजमंत्री बनना सही नहीं लगा इसलिए मैंने साफ इंकार कर दिया कैबिनेट बनता तो ठीक है राजमंत्री तो तीन बार रह चुका हूँ वहीं अब इस वाइरल वीडियो पर फगन सिंग कुलसते ने सफाई दी है फगन सिंग का कहना है कि उनके बयान को तोड़ मरोड कर पेश किया गया है अब देखे इसके बारे में देखे यहां पर कोई सिनियर जुनियर का सवाल नहीं है यह जरूर पार्टी के अंदर इसा लगता है लोगों को कहने के लिए परतु मैं कहा इस बात के लिए पूरे कारकरताओं को भी कहा मैंने कहा देखे यह अवसर जो मिला है इस अवसर का लावंग पार्टी के कारकरताओं के साथ मिलकर अपने निर्वाचन छेत के अंदर इसको थोड़ा और बहतर बनाने का प्रयास करेंगे ये भी मेने कार नर्सिंगपूर जीले के गटे गाव विधान सभा छेतर के विधायक महिंदर नागेश आइनिश न्यूस के ऑफिस पहुंचे जहां उन्होंने हमारे समादाता संजेस साहु से खास बात चीत की देखें उन्होंने क्या कुछ कहा मद्यपुदेश में बदान सभा और लोक सभा के चुनाओं हो चुके हैं अब सरकार जो है वो पट्री पर आना सुरू हो चुकी है चुकि लगतार आचा सही ता लगी रही तीन महीने और उसके बाद अब काम का सुरू हुए हमां साथ मौजूद है गोटे गाव बदान सभ चेते के बदायक भारती जनता पार्टी के नेता महन नागेस हम उन से चर्चा करेंगे और जानेंगे इस बार क्या रूप रेका सहेगी सरकार की लगता जिस पकार के काम होना चाहिए था चुकि बीच में चुनाओं आ गयते लोक सभा के अब उससे अप निकल चुके 29 की 29 स मद्यप्रदेश में सीटें आएगी जनता का हम आभरवक्त करना चाहते हैं भारती जनता पार्टी के कारिकरता का आभरवक्त करना चाहते हैं जोन्होंने मद्यप्रदेश में 29 में से 29 सांसत भारती जनता पार्टी को दिये जिससे करनल मोदी जी की सरकार पुना तीस ही बा प्रधार मंत्री जी को बढ़ाई सारे मंत्रियों को बढ़ाई और कारिकरतां को बढ़ाई आपको यह बढ़ाई 29 की 29 सीटें वाचुकि भारती जनता पार्टी पूर्ल मेजाइटी में कितनी चुनोती रहेगी इस बार चुनोती तो कुछ नहीं है काम करना है बस जो जनता से बादे किये हैं प्रधान मंत्री जी ने चाहे बरतमान जो सांसा चुनाव लड़े या हम विधायक होकर जो चुनाव लड़े हम लोगों जो बादे किये हैं चुकि मैं पहली बार गोटेगाओं विधान सब हमें विधा और उन्होंने अपनी प्रात्मिक्ताओं के बाड़े में बताया आप देखना यह होगा कि नए बदायक बने हैं और नई चुनोतियां भी इनके समक्षें बोच चुनोतियों को कितना पूर्ण कर सकते हैं जबल पोसमाज सही होगी अनुक लाल के सांथ संजय साहू आएने पुमुखे मंती राजरी शुक्ला ने सरकारी विभागों के करमचारियों की देर से कार्याले आने और गायब हो जाने की मनमानी पर अंकुष लगाने की ठानली है उन्हें कहा है कि सरकार सुशाशन की तरफ अपना कदम बढ़ा दी है सुशाशन के लिए जो जरूरी निर् होते हैं और लोग उसको एप्रिशेट भी करते हैं बीच के लोग जरूर उसमें ब्रह्म फैलाने के कोशिस करते हैं लेकिन मद्धपरदेश में सुशाशन की इसापना हुई है और उसी के कारण मद्धपरदेश से बीमारु राजी का कलंग खटा है और लोग उसको सहुग करते हैं अब यह इसकी जांकारी लेनी होगी लेकिन कुल मिलाके सुशासंग के लिए उठाए गए सारे कदम को एप्रिशेट किया जाते हैं गुर्दोष के अथार पर उसमें समीशा होती है और उसके बाद ही ते होता है क्या करना है चलिए बात करते हैं मध्यप्रदेश कॉंग्रेस की जहां प्रतिनीधी मंडल ने प्रेस कॉंफरेंस के माध्यम से देवी अहिलिया विश्वविद्याले में पेपर लीक का मुद्दा उठाया कॉंग्रेस ने विश्वविद्याले की कुलपती, रेडू, जैन, कुलसचीव और कारे परिशट पर सवाल या निशान लगा है साथ ही तीन कॉलेजों पर कारवाई ना करने का आरोप लगा है वही कॉंग्रेस छोड़ भाजपई में शामिल हुए अक्षय बम के कॉलेज पर नयोचित करवाई ना करने का हावाला भी थिया और सक्त करवाई की मांगी है मिंडिनाल पंथ का आरोप है कि भाच्पा के नेता बने अक्षय बम के कॉलेज से MBA का परचा लीग होता है तो मामली करमचारी पर कारवाई कर दी जाते हैं जबके विश्विध्याले के प्रचलित धाराओं के आधार पर संबर्दित संचालक द्वारा संचालित सभी कॉलेज की मानेता रग की जानी थी कि विश्विध्याले की कुलपती और रजिस्टार का जो रवया रहा है उससे इस पश्ट दौर पर प्रमानेत होता है कि पेपर लीक के आरोपियों को बचाने की वो हर संबर्द कोशिश कर रहे हैं बलकि पेपर लीक में उनकी संलिप्ता भी है और इसकी जाच करने में उन्ह पती रजिस्टार और कारपरिशद अपनी भूमिकान निभाने में असफल हो गए तब 14 साल के बाद मुख्यमंत्री जी ने उच्छ शिक्षा आयुक्त को कारपरिशद की बैठक में शामिल होने भेजा तो हमें उम्मीद थी कि कुछ गिरफतारिया होंगी कुछ कड़ी कार उन्होंने कहा कि किसी नेगेटिव मसले पर कोई बात नहीं होनी चाहिए उन्होंने कारेपरिशद पर इस घटना को आगे बढ़ाने से रोकने के लिए दबाव डाला तो NCEAT की नई किताब ने नई बहस को जनम देखिया है दरसल 12 की राजनितिक विज्ञान से अब बाबरी मस्जित भगवान राम, श्रीराम, रत्यात्रा, कार सेवा और विद्वन्ष के बाद की हिंसा की जानकारी हटा ली गई है NCEAT का मानना है कि हम पॉजिटिव नागरिक बनाना चाहते हैं, इसलिए दंगा हंसा जैसी घटनाओ की किताबों में कोई जगा नहीं है, हाला कि विपक्षिस कदम को भाजपा की विचार धारा से प्रेविद बता रहा है NCRT किताब पर सियासी पारा हाई पाट को लेकर बढ़ा विवार नई बुख से बाबरी मस्जद हटाया कार सेवा और विद्वन्स की डिटेल्स भी गायब NCRT की कक्षा बारवी की राजनत्रिक विज्ञान की नई किताब बाजार में आ गई है आरूप है कि संशोधित किताब में इतिहास पुनरलेखन की चाप दिख रही है दावा है कि किताब में बाबरी मस्जद का नाम नहीं लिया गया है उसे तीन गुंबद वाली संदचना कहा गया है साथ ही राम जन्म भूमी आंदूलन के बारे में विस्तार से बदाया गया है पहले कक्षा बारवी की राजनत्रिक विज्ञान की किताब में अयुध्धा खंड चार पन्नों में था जिसे घटा कर अब दो प्रिष्टों में समेट दिया गया देखें, NCRT की किताबों का जो तयार हिक करते हैं वो इतिहासकार करते हैं और इतिहासकारों ने अगर कोई निर्ना लिया है तो सोच समझ के लिया होगा बाबरी मस्जित विद्वन्स या उसके बाद हुई सामप्रदाइक हिंसा का संदर्व क्यों हटा दिया गया इस सवाल पर NCRT की डारेक्टर दिनेश प्रसाद सकलानी का कहना है कि हमें स्कूल में दंगों के बारे में क्यों पढ़ाना चाहिए हम पॉजिटिव नागरिक बनाना चाहते हैं ना कि हिंसक और आवसाद ग्रस इंसान अलग इस पर अलपसंख्यक समुदाय और विपक्षी पार्टियों का ये भी कहना है कि नई किताब BJP की भाशा बोल रही है तो ये इस तरह के जो संसोधन है ये संसोधन जो है एकेडमीशियन की राय से लिए जाने चाहिए ये सरकार की सनक पर आधारित नहीं होना चाहिए अगर एकेडमीशियन्स ने इसको सजेश्ट किया है सुझाव दिया है तो उन्होंने इसके लिए लिए लिखा होगा प्रस उसका उत्तर भी दिया होगा साल 2014 के बाद से चौती बार संशोधन किताब में हो चुका है कभी घटनाओ को दर्शाने का हवाला दिया गया तो कभी सिलेबस के बोच को कम करने की दलील दी गई आईए आपको बताते हैं कि नई किताब में क्या-क्या हटाया गया बाबरी मस्जित हटाया गया सुप्रेम कोट के फैसले का एक अंच भी हटाया गया अयोध्या विवाद की जगह अयोध्या विशय किया गया अयोध्या की घटनाओं पर भाजपा का खेद भी हटा दिया गया अखबारों की कटिंग की तस्विरों को भी हटा दिया गया कार सेवा और विद्वन्स की डिटेल भी गायब भगवान राम रत्यात्रा की जानकारी भी हटाई ब्यूरो रिपोर्ट आइनिश 24-7 भोपाल इदर राजधानी भोपाल की बड़ी जील में तीन दिन पहले श्री नगर के डल जील की तर्च पर शिकारा बोट का संचालन शुरू किया गया था जो अब ठंडे बस्ते में चला गया है निगब ने बिना किसी प्लानिंग के बोट का संचालन शुरू किया था लोगों से ज्यादा तवज्जो नहीं मिलने के कारण अब बोट को किराने लगा दिया गया है वही पैंजिल बोट की डिमांड अब स्यादा है नगर की डल जील के तच पर राध्दानी बोपाल की बड़ी जील में शिकारा बोट का संचालन किया गया था लेकिन तस्वीर आपको साब बता रहे हैं देख सकते हैं किस तरह से यह शिकारा बोट की स्थिती बनी है बीते तीन दिन पेले भोपाल महापुर मालती राये ने इसका शुवारण किया था लेकिन शुवारण करने से पेले ही यह हसी का पात्र जो हे भोपाल का शिकारा बोट बन गया था कई न कई नगन निगम ने बिना प्लानिंग के इसको जीले कुई नगरी बोपाल में उतारा लगबग इसको 60 हैयार रुपे का खर्च किया गया था शिकारा बोट बनाने में नाव को शिकारा का शकल दे के बड़ी जील में उतारा शिकारा बोट को परेटक इसको खास तबज सब्सक्राइब को देखने पोचे ते लेकिन इसको तवज्जों नहीं दे रहा है नगन निगम ने जुगाड से शिकारा बनाया गया शिकारा बोट के लिए अब जो सवारी भी जो है इस तो मिलती हुजन नहीं आरी आप देख सकते हैं यह शिकारा बोट अकेली खड़ा है को परेटक जहां पोस्त हैं लेकिन इसकी डिमांड जो है जादा नहीं हो रही है सबसे जादा डिमांड जो पेडिल वाली जो बोट है उसकी डिमांड जादा है अब देखना होगा नगन निगम इसको किस तरह से आगे और संचालन करती है केमर्मन स्रीकान के साथ सनी मालविया आइनेश निउस भोपाल अगली खबर रेल यात्रियों से जोड़ी जहां रेलवे ने अपने यात्रियों की सुविधा और ट्रेनों की पहचान को सरल बनाने के उदेश से गाडियों के नंबर में बदलाव किये है रेलवे बोड ने यात्री ट्रेनों में वर्तमाई शून नंबर प्रलानी के बजाए इन्हें नियमी ट्रेन नंबर से जलाने का फैसला लिया है भुपाल मंदर से गुजरने वाली 22 यात्री ट्रेने का फिर से नंबर परिवर्तन सूचना जारी कर दी गई है एक जुलाई से मेमू और यात्री ट्रेनों के नंबर बदलेंगी इल्वे ने यात्रीयों के सुविधाय और ट्रेन के पहचान को सरल बनाने के लिए बड़ा बदलाव किया है आपको बता दे कि बीना मेमू सहित 22 ट्रेनों के नंबर में बदलाव किया गया है पहले नंबर जो है शूनी से सटार्ट होते ते लेकिन अब इनमें बदलाव भूपाल मंडल से चलने वाली मैमू ट्रेन में जो चीज है यह एक जुलाई से लागू होगी जिससे जो यात्री हैं उसकी पहचान आसानी से कर सके इससे पहले जो है को रोना काल के पहले वी यही नंबर जो थे वो फिर से अब लाग होने जा रहें कैमरा परसन विपिन के साथ अंजले सेंग आइनस 24 इंट इसेवन भूपाल इधर निवाडी के औरचा में श्री राम राजा लोक निर्मान के खुदाई कारे में कई पुराने अवशेश मिले हैं यह धरोहर करीब 500 वर्ष से पुरानी बताई जारी है खुदाई में छोटा मंदिर नुवा आकृती भी मिली है वहीं अब एक्सपर्ट की देख रेक में काम करने करने नए लिया गया है इससे पहले यहां पूरी बस्ती के अवशेश मिल चुके हैं इंदरोहरों के मिलने से अंदाजा लगाया जा सकता है कि ओरशा बहुत पुर खुदाई खी जा रही थी तो एक इस्ट्रेक्शन नीचे जबीनी सतय के बेस्प्रिट में ला रही है और उसको देखा गया तो एक बड़ा सा डाला और पास में उसके एक हुआ और एक छोटा मंदिर भी अमाप्राफ हुआ है उसकी अभी निरिक्शन किया गया है और उसक के एक परिवार की खुश्या दोगोनी हो गई जब 18 महिवे से खोए हुए उनके इकलोते बेटे की आचानक से खबर मिली यूपी से लापता हुआ यह किशोर सागर के एक घरौंदा आश्रम में मिला बता दे कि किशोर की पहचान आरिफ के तोर पर हुई है जो बच्पन से ही मुक बधीर है गरौंदा आश्रम की संचाली का ने बताया कि 16 वर्ष के किशोर दस दिन पहले इंदौर से आश्रम में आया था वो बोल और सुन नहीं सकता है ऐसे में उसके परिवार वालों की तलाश विकाफी मशक्त करनी पड़ी महीं आधार कार्ट की मदद से जानका उसे आश्रम आने लगे बतादे कि आश्रम प्रभंदन ने आरिफ को सुरक्षित परिवार के हवाले कर दिया है जिसे लेकर वो अम्रोहा पहुँच चुके है जो है कि 10 दिन पहले हमारे पास इंदौर से युगपुरुष धाम से आया था ना तो मुझे इसका नाम पता थ सबस्कार दिन थे आश्रम निवास कर दो लगत था ंवालत जो है कि पहले किसी और आश्रम में रह रहा है फिर अपर हमारे घरोंदा में इसको क्या गया भी कुछ दिन पहले से इसको याद आ रही कि कि उस कारण से इसके आधार कार्ट को हम लोगों ने सर्ज किया आदार क काट क्रश्ता क्ल आसे परिवार को कथा की अपनी वीडियो क्या ने अपने दिदका। और माता पिता ने भी अपने बालक को पहचाना यह पता चला कि 18 महीने से बच्चा लापता था और 18 महीने पहले इन्होंने ठाने में रिपोर्ट करवाई थी यह बालक जो है वो उत्तरप्रदेश के एक गाउं का था तो मत्रप्रदेश के मंडला जीले में सिक्षा व्यवस्था का हाल बेहाल नजर आ रहा है जीले में कई ऐसे स्कूल है जो मरमत के अभाव में खस्ता हाल हो गए है हालात ये हैं कि किसी स्कूल की छट से पानी टपक रहा है और भवन भी जर जर है ऐसे में बच्चों का पढ़ाई करना मुसीबत से कम नहीं है ऐसे भवनों में बच्चे जान जोखिंग में डाल कर पढ़ाई करने को मजबूर है कि स्कूल की दीवारें तूटी हुई है बरसान के साथ से पानी टपकता है खिड़की के पल्ले तूटे हुए है बच्चों के पीने के लिए पानी की बेवस्ता नहीं है और स्कूल के मुख्चे दोर दोर पर ये भी लिखा हुआ है सिक्ष्चों को दोरा ये भी लिख दिया गया है कि स्कूल आना मना है इसके बाद ही बच्चे जान जोखिंग में डाल कर स्कूल आते हैं और यहां रुकते एक छोटे से ब्रेक के लिए चल दौटेंगे